आरुशी हत्याकांट नहीं आई जज्जमेंट की कॉपी अब सोमवार को होगी तलवार दमपती की रिहाई आरुशी हेमराज मड़ा केस में ब्रिहस पतिवार को हाइकोर्ट से बरी किये गए तलवार दमपती को अभी कुछ और दिन जेल में ही रहना पड़ेगा हाई कोर्ट से जज्जमेंट की प्रमानिक कॉपी नहीं मिलने के चलते शुकरवार को उनका रिहाई परवाना जारी नहीं हो सका कानून के जानकारों के मुताबिक अब तलवार दमपती की रहाई सोनवार तक ही हो सकेगी क्यूंकि द्वितियश अनिवार और रविवार को अवकाश रहेगा हाई कोर्ट की डबल बेंच के फैसले की कौपी बचाव पक्ष को शुक्रवार शाम मिली डिफेंस के अधिवक्ता मनोज शिशोदिया ने बताया की तलवार फैमली के करीबी विकास सेथी शुक्रवार रात को जज्जमेंट की प्रमानिक कौपी लेकर इलाहबाद से गाजियाबाद के लिए रवाना हुए हैं द्वितिय शनिवार और रविवार के चलते अब दो दिन अवकाश रहेगा ऐसे में डिफेंस के अधिवक्ता सुमवार को CBI विशेश नियाए आधीश पावन कुमार तिवारी की कोट में जज्जमेंट की कौपी पेश करेंगे इसके बाद ही हाई कोट के आदेश का पालन करते हुए विशेश कोट से तलवार दमपती का रिहाई परवाना जारी किया जाएगा कोट से सुमवार को जेल में जाएगा परवाना तलवार दमपती के पेरोकारों को हाई कोर्ट के आदेश की एक सर्टिफाइड कॉपी जेल से रिहाई को लेकर एक प्रार्थना पत्र एफडेविट और दो जमान इत्लियों के मुचलके को CBI की विशेश निया आधीश पावन कुमार तिवारी की अदालत में जमा कराना होग इसके बाद अदालत एक पत्र जेल भेजेगी जिसके आधार पर डासना जेल से तलवार दमपती को रिहा किया जाएगा वहीं शुक्रवार को ओड़ा की कॉपी नहीं आने के चलते अब सुमवार को ही CBI कोर्ट से परवाना जेल को भेजा जाएगा जेल अधीक शक्द धिराम मौरियन ने बताया की कोर्ट ओड़ा में अगर CRPC 437 का जिक्र है तो ओड़ा कॉपी पहले CBI विशेश कोर्ट जाएगी वहां से CRPC 437 के तहट दो जमान इत्रियों से बेल बॉन्ट भरवाया जाएगा इसके बाद ओड़ा की कापी जेल भेजी जाएगी और रिहाई हो सकेगी 6.30 बजे तक कोर्ट ने किया ओड़ा की कोपी का इंतजार तलवार दमपती के हाई कोर्ट से रिहाई वाले आदेश के इंतजार में CBI की विशेश अदालत शुक्रवार को देर शाम करीब साड़े 6 बजे तक खुली रही देर शाम तक जब आदेश की कोपी नहीं अदालत में नहीं आई बंध हो गई आरुशी मत्याका